Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Hi everyone, welcome back to colourful threads. So friends, आप देख सकते हैं आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही कलरफुल और बहुत ही प्यारी सी एक पूजा आसनी tablemat या डाइनिंग टेबल कोस्टर। आप किसी भी तरीके से इसे यूज़ करें और इसमें मैंने अपनी सारी जो बची हुई ऊन है उसको कॉम्बिनेशन करके लगाया हुआ है। बहुत ही प्यारा सा पैटर्न बन के रेडी हुआ है, बहुत ही कलरफुल है और सबसे बड़ी चीज़ है ये फ्रेंड कि इसे देख के कोई बता नहीं पाएगा कि इसे कैसे बनाना है। ये देखिएगा पूरा यहाँ से स्टार्ट हुआ है, कॉर्नर से स्टार्ट होता है ये और कॉर्नर से ही स्टार्ट होते हुए कॉर्नर पे ही जाके एंड होता है। बिल्कुल नया और डिफरेंट डिज़ाइन आपके लिए लेके आई हूँ। आपने रेक्टेंगुलर बहुत बनाए होंगे बट इस पैटर्न में नहीं बनाया होगा और आप भी अगर नई नई चीज़ों को, नई डिज़ाइन को बनाना पसंद करते हैं तो इस डिज़ाइन को ज़रूर बनाइए। दो फ़ायदे हैं इसे बनाने के। पहला तो आपकी जितनी बची हुई ऊन है वो इसमें लग जानी है और दूसरा कुछ नया आपको सीखने को मिलेगा, कुछ नई डिज़ाइन आप जान पाएंगे। बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है, I hope आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कलरफुल डिज़ाइन कैसी लगी। तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज का अपना ये वीडियो। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो डिज़ाइन आपको दिख रही है फ्रेंड्स, ये हल्की सी टिल्ट होती है, पूरा रेक्टेंगल ना होके थोड़ा सा ये टिल्ट होती है डिज़ाइन, क्योंकि कॉर्नर से स्टार्ट होती है और कॉर्नर पे ही एंड होती है। बनने के बाद देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सी लगती है। किसी भी तरीके से आप इसे यूज़ करें और अगर आपको बेबी ब्लैंकेट वगैरह बनाना है तो भी आप इस तरीके का पैटर्न बना सकते हैं। बहुत जल्दी बन के रेडी होता है। तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज का अपना ये वीडियो। बट आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और आने वाले bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूं उसकी notification आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फिर स्टार्ट कर
मेरे पास जो भी बची वूल है उसे ही यूज़ करके मैं इस प्रोजेक्ट को बनाऊंगी। सबसे पहले मैंने इसमें एक कलर ले लिया है और अब इसमें इस तरह से एक मैजिक लूप लेंगे। ओके, यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। सेम इसी जगह से डालेंगे। पहले एक डबल क्रोशिया, दो हो गई, तीन,
चार और पाँच। ये जो तीन चेन बनाई है ये मेरी पहली डबल क्रोशिया है, इसे as a first double crochet count करेंगे। उसके बाद एक दो तीन चार डबल क्रोशिया और बनाई है तो तीन चेन मिला के टोटल पाँच हो गई हैं। और अब इस लूप को हमें यहीं से खींच देना है। एक दो तीन, तीन चेन बना के वर्क को टर्न करेंगे और एक डबल क्रोशिया के बाद बीच में इस जगह पे क्रोशिया को डालेंगे और तीन और डबल क्रोशिया इसमें बना लेंगे। एक दो और तीन। ओके, फिर से चार हो गई यहाँ पे। बीच की जो तीन है इसे स्किप कर देंगे और लास्ट वाली जो हमारी तीन चेन का स्पेस है, तीन डबल क्रोशिया के बाद आखिरी वाली से पहले डालेंगे बीच में, ठीक है। आखिरी वाली जो है तीन डबल क्रोशिया, उससे पहले हल्का सा स्पेस दिख रहा होगा उसमें डालेंगे, उसमें पहले तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक दो और तीन, और ये जो थर्ड नंबर चेन है एक डबल क्रोशिया इसके ऊपर बना लेंगे। ओके, इस तरह से बन के रेडी हुआ। लास्ट लूप को ओवर नहीं करेंगे, हर दो डबल रो के बाद एक ये वाली रो हो गई, एक ये हो गई, हर दो रो के बाद हमें धागे को चेंज कर लेना है। तो जिस, जब धागे को चेंज करना है तो लास्ट लूप को ओवर ना करके इसे इस तरह से पकड़ेंगे। और अब मैं इससे हल्का सा थोड़ा सा ही डार्क कलर है, फिरोजी कलर, वो लगाऊंगी। यहाँ पे कैमरे में सेम लग रहा है कलर, बट ये सेम नहीं है। नीचे वाला कलर हल्का सा बॉटल ग्रीन, ऐसे थोड़ा सा लाइट कलर है, सी ग्रीन टाइप का कलर है, और ये है मेरा फिरोजी कलर। ओके, इसे इसमें लगा लिया। एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे, वर्क को टर्न कर लेंगे और सेम वैसे ही एक यहाँ पे जो फर्स्ट वाला स्पेस है, एक डबल क्रोशिया के बाद जो स्पेस है यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो और तीन। इसके बाद दो पैटर्न तीन तीन डबल क्रोशिया के बाद यहाँ पे देखिएगा अच्छा खासा आपको स्पेस दिख रहा होगा। एक पैटर्न ये बना हुआ है तीन डबल क्रोशिया का, एक ये बना हुआ है, बीच में यहाँ स्पेस है तो इस जगह पे डालेंगे और यहाँ पे बना लेंगे तीन डबल क्रोशिया। एक दो और तीन। अगेन नेक्स्ट वाला जो तीन डबल क्रोशिया का पैटर्न है उसे स्किप करेंगे और सबसे लास्ट वाला इस जगह पे जो स्पेस है यहाँ पे क्रोशिया को डालेंगे और पहले तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो और तीन। इसके बाद थर्ड नंबर चेन पे डाल के एक डबल क्रोशिया एज को फाइन करने के लिए बना लेंगे। ओके, फिर से यहाँ से एक, दो, तीन, तीन चेन बनानी है। वर्क को अगेन टर्न करेंगे और पहली वाली डबल क्रोशिया के बाद इस जगह पे डालेंगे एक, दो और तीन। बहुत सिंपल है। इसी तरह से आपका हर बार ये जो पैटर्न है वो बढ़ता जाएगा। देखिए पहले एक था, फिर दो हो गया, अब यहाँ पे तीन है, इस रो में चार हो जाएगा। तो पहला ये तीन डबल क्रोशिया का पैटर्न है, दूसरा ये है, तो इसके बीच में जो स्पेस है यहाँ पे डालेंगे और तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो और तीन। उसके बाद ये पैटर्न और ये पैटर्न इसके बीच में इस स्पेस है यहाँ पे डालेंगे और तीन डबल क्रोशिया यहाँ पे बनाएंगे, एक, दो और तीन। ओके, फिर से तीन डबल क्रोशिया के बाद ये वाला जो लास्ट पैटर्न है इसके बाद लास्ट में डालेंगे और तीन डबल क्रोशिया पहले बनाएंगे, एक, दो और तीन, और एक डबल क्रोशिया बना लेंगे थर्ड नंबर चेन पे। तो इससे क्या होगा, थर्ड नंबर चेन पे बनाने से आपकी एजेस जो हैं वो फाइन हो जाएंगी। तो अभी हमें इसमें यहाँ पे दूसरा धागा ऐड करना है, बट उससे पहले मैं आपको बता दूं, जब आप दूसरा धागा लगाएंगे तो यहाँ पे धागे को गांठ बांध दें जो पहले ऐड किया है और इसे यहीं पे कट कर लेंगे। ओके, इस धागे को मैंने कट कर लिया। और अब जैसा कि मैंने आपको बताया, दूसरा धागा लगाने के समय आपको लास्ट लूप को ओवर नहीं करना है। तो इस लूप को मैंने खोल लिया है और अब मैं इसमें थोड़ा सा और डार्क कलर ब्लू कलर लगाऊंगी। तो कलर आप अपने हिसाब से, आपको जो भी पसंद हो फ्रेंड्स, कम से ज़्यादा के अकॉर्डिंग आप उसको पहले सेट कर लें और कौन सा कलर आपको लगाना है ये आप खुद चूज़ करें, आपको किस कलर को कहाँ पे सेट करना है। अगेन यहाँ पे पहले एक, दो और तीन चेन बनाएंगे। फिर से इसे पहले आपको गांठ लगा के जो फिरोजी कलर है उसे कट कर लेना है। तो हर दो रो के बाद कलर जब चेंज होगा तो आप कलर को चेंज करते ही उसका थ्रेड कट कर दें। और अब दो रो बनानी है हमें इस ब्लू कलर से। तीन चेन बना के वर्क को टर्न कर लिया। और अब यहाँ पे देखिएगा ये वाली जो स्पेस है इसमें डालेंगे और तीन डबल क्रोशा बनाएंगे, एक, दो और तीन। तो पहले और लास्ट में चार डबल क्रोशा बनती है, एक पहले बन जाएगी एजेस के लिए और लास्ट में भी वैसे ही जैसे मैं तीन डबल तीन चेन थर्ड नंबर चेन के ऊपर बनाती हूँ तो वो बनेगी आपकी एजेस के लिए। इसके बाद देखिएगा फर्स्ट पैटर्न की डबल क्रोशिया ये है तीन, इसके बाद यहाँ पे दूसरे पैटर्न फर्स्ट और सेकंड पैटर्न के बीच में जो स्पेस है इसमें डालेंगे और तीन डबल क्रोशिया यहाँ पे बनाएंगे, एक, दो, तीन। फिर नेक्स्ट वाले स्पेस में डालेंगे, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो और तीन, अगेन नेक्स्ट स्पेस में और तीन डबल क्रोशिया।
तो इतना सिंपल आपने इससे पहले फ्रेंड्स नहीं बनाया होगा। और अभी आप देख रहे हैं ये ट्रायंगल शेप में बन के रेडी हो रहा है, बट आगे मैं आपको ये भी बताऊंगी कि इसे रेक्टेंगुलर शेप किस तरीके से देना है।
लास्ट वाले में
देखिएगा फिर से डाला और तीन डबल क्रोशिया यहाँ पे बना ली, एक, दो और तीन। और थर्ड नंबर वाली जो यहाँ पे चेन बनी है एक डबल क्रोशिया हमें इसमें बना लेनी है, एक, दो, तीन। अगेन देखिए अब यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच पैटर्न बन के रेडी हुए। एक से शुरू किया था मैंने, एक हुआ, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच। तो इसी तरीके से हर रो में आपका आ, सेम ही पैटर्न आ, बढ़ता जाएगा और आप इसे तब तक बढ़ाते जाइए जब तक कि आपकी चौड़ाई के अकॉर्डिंग ये पूरा ना हो जाए। जब आपकी नीड के अकॉर्डिंग ये चौड़ा हो जाए तो वहाँ से आपको फिर इसे रेक्टेंगुलर शेप देना होगा। वो मैं आगे आपको बताऊंगी कि कैसे बनाना है। तो सेम ऐसे ही आपको हर बार करना है। जितने भी दो पैटर्न के बीच में तीन चेन का स्पेस है उसमें सिर्फ आपको कलर को चेंज करते हुए इसी तरह से तीन तीन डबल क्रोशिया को फिल करते जाना है और रो बाई रो इसे ऐसे ही बनाते चलना है। जितना भी आप इसे बड़ा बनाना चाहते हैं, जितना चौड़ा बनाना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप इसे चौड़ा बना सकते हैं। और उसके बाद फिर इसमें आप बताऊंगी कि आगे इसमें क्या करना है। एक, दो, तीन,
एक, दो, तीन और लास्ट में ये जो तीन डबल क्रोशा है इसके बाद यहाँ पे डालेंगे और तीन डबल क्रोशा यहाँ पे बनाएंगे। एक, दो, तीन। और ये जो थ्रेड है ये सब जब लास्ट में बॉर्डर बनेगा तो ये उसमें कवर अप हो जाएगी, ये आपको कहीं भी दिखाई नहीं पड़ेगी। फिर से जो थर्ड नंबर वाली चेन है उस चेन में डालेंगे और यहाँ पे लास्ट में एक डबल क्रोशा बना लेंगे। दो रो हो चुकी है। अगेन वर्क को यहाँ पे हमें धागे को चेंज करना है। तो अब मैं इसमें लाइट ग्रीन कलर का धागा ऐड करूँगी और यहाँ पे तीन चेन से फिर से स्टार्ट करेंगे। तो सेम प्रोसेस को ही फ्रेंड्स कंटिन्यू कर लीजिए और इसे तब तक बनाते जाइए जब तक कि आपकी नीड के अकॉर्डिंग ये चौड़ा ना हो जाए। बनाना आपको सेम ऐसे ही है, कहीं भी कुछ भी चेंज नहीं करना है। ये वर्क आपका सेम ऐसे ही बनता जाएगा। हर बार तीन तीन डबल क्रोशा बना के सिर्फ आपको इसकी जो स्पेसेस दिख रही हैं उन्हें फिल करना है और हर बार आपका एक पैटर्न बढ़ता जाएगा। तो मैं इसे कुछ बड़ा बना लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ आगे इसमें क्या करना है। हर दो रो के बाद आपको धागे को चेंज करना है। अगर आप किसी दो या तीन कलर के धागे से ही बनाना चाहते हैं, बिल्कुल फ्रेश पीस बनाना चाहते हैं, तो आप बची हुई ऊन से ना बना के न्यू थ्रेड से बनाएं। किसी भी तीन कलर को यूज़ कर लें और उसे बना लें। और अगर आप बची हुई ऊन से बनाना चाहते हैं तो आप कहीं भी कोई भी कलर लगाएं, वो अच्छा ही लगने वाला है, मल्टी कलर। यहाँ मैंने इसमें सेम वैसे ही बढ़ाते हुए टोटल बार सॉरी चौदह बार चेंज किया है। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, चौदह बार मैंने इसमें धागे को चेंज करके सेम उसी प्रोसेस को रिपीट किया है जैसा आपको बताया था। यहाँ पे अगेन मैंने नेक्स्ट धागा ऐड कर लिया है और अब इसे स्टार्ट करेंगे रेक्टेंगुलर शेप देना। तो तीन चेन, अगेन वैसे ही जो फर्स्ट वाला है उसमें हमें एक स्टार्टिंग में चार डबल क्रोशा बनाते हैं तो सेम वैसे ही इसमें चार डबल क्रोशा बना के रेडी करेंगे और बाकी नेक्स्ट वाला जो स्पेस है इसमें बनाएंगे तीन तीन डबल क्रोशा। तो सेम वैसे ही बनाना है, पूरी रो को तीन तीन डबल क्रोशा बनाते हुए ये जो एंड वाला आपका ब्लॉक है यहाँ तक आ जाना है।
बनाते हुए
देखिएगा पूरे में मैंने तीन तीन डबल क्रोशा बनाई है और अब एंड पे आ गई हूँ। सबसे लास्ट वाला जो ब्लॉक है उसमें मैंने तीन डबल क्रोशा बना ली है और यहाँ पे जहाँ चार डबल क्रोशा बनाते हैं इस जगह पे सिर्फ एक डबल क्रोशा बनाएंगे।
ओके, सिर्फ एक साइड पे बनाई है, इस साइड मैंने चार ही बनाई है। एक साइड पे मैंने सिर्फ एक डबल क्रोशिया बनाई है। एक, दो, तीन, तीन चेन बना के वर्क को टर्न करेंगे और अगेन इस जगह पे कोई भी डबल क्रोशिया नहीं बनाएंगे। तीन चेन बनाने के बाद नेक्स्ट जो ये पहली वाली डबल क्रोशिया है इसमें हमें तीन डबल क्रोशिया बना लेनी है। एक, दो, तीन। ओके, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर नेक्स्ट वाली जो है ब्लॉक उसमें तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पे भी एक बनाई है, इसके ऊपर सिर्फ तीन चेन बना के नेक्स्ट ब्लॉक से मैंने तीन डबल क्रोशिया बनाना स्टार्ट किया है। पूरे में ऐसे ही बनाते हुए एंड पर आ जाएंगे, बिल्कुल लास्ट में यहाँ पर। में जब आप इधर आ जाएं तो यहाँ पे आपको जैसे चार डबल क्रोशिया बनाते हैं सेम वैसे ही चार डबल क्रोशिया बनानी है। तो एक तरफ मैं घटा रही हूँ और दूसरी तरफ सेम वैसे ही बन रहा है जैसे बनाते हैं। कुछ रोज़ ऐसे ही बनेंगी, तीन और चार। अब फिर से धागे को चेंज करना है तो यहाँ पे मैंने लास्ट में रोक दिया है और अब यहाँ पे अगेन मैं क्रीम कलर का धागा ऐड करूँगी। तो धागा तो आप अपने अकॉर्डिंग ही ऐड करें, जो भी आपको कलर लगाना है वो कलर आप लगा सकते हैं। मल्टी कलर में कोई कलर कहीं भी लगाए सब अच्छा ही लगता है। एक, दो, तीन चेन, अगेन जो फर्स्ट नंबर है यहाँ पे चार ही बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन चेन और तीन डबल क्रोशिया बना ली। सेम वैसे ही एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए, सॉरी तीन तीन डबल क्रोशिया हर ब्लॉक में बनाते हुए एंड पे आ जाएंगे। सेम ऐसे ही तीन तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ जो एंड लास्ट वाला ये वाला ब्लॉक है यहाँ पे आएंगे, इसमें नहीं बनाएंगे, सिर्फ यहाँ तक बना के रेडी करेंगे। एंड में अगेन यहाँ पे जो एक तीन चेन बनी हुई है इसमें जो थर्ड नंबर वाली चेन है इसमें सिर्फ एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ओके, तो एक साइड पे मैं यहाँ पे हल्का हल्का घटा रही हूँ, फिर से तीन चेन बनाएंगे और वर्क को टर्न करेंगे। यहाँ पे कुछ भी नहीं बनाएंगे, जो फर्स्ट वाला है स्पेस यहाँ से तीन डबल क्रोशिया बनाना स्टार्ट करेंगे और एंड में वैसे ही चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से कंटिन्यू करते हुए कुछ रोज़ हमें बना के रेडी करनी है। सेम ऐसे ही बनाना है जिस साइड पे घट रहा है, जैसे मैंने ये चार रोज़ आपको बताई हैं सेम वैसे ही बनेगा। हर दो रो के बाद कलर चेंज होगा और जिस साइड पे चार डबल क्रोशिया बनी है उस साइड पे चार डबल क्रोशिया ही बनेगी हर बार, जब आप इधर से आएंगे तब भी और जब स्टार्टिंग में जैसे बनाते हैं वैसे ही। तो इस तरह से कंटिन्यू करते भी अब, आ, करके आप करते हुए कुछ राउंड बना के इसमें रेडी करने हैं। आ, कुछ रोज़ बना लेनी है तो मैं इसमें कुछ रोज़ बना लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ कि मैंने इसमें कितनी रोज़ बना के रेडी की हैं इस पैटर्न के साथ। यहाँ मैंने सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए इधर से
एक एक जैसे मैंने घटाना बताया था सेम वैसे ही घटाती गई हूँ और ये इतना बन के रेडी हो गया है। टोटल मैंने इसमें one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty, दस बार मैंने इसमें धागे को चेंज किया है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। और अब ये इस तरह का बन के रेडी हुआ है। ये नीचे का पार्ट है, ये हमारा लंबाई हो गई। जितनी आपको लंबाई चाहिए उतना लंबा आप इसी तरीके से बनाते जाइए। चौड़ाई में आपको यहाँ मैं एक चीज़ और बता दूँ, चौड़ाई के अकॉर्डिंग आपको जब तक नीचे से दोनों साइड पे मैंने यहाँ से स्टार्ट किया है और दोनों साइड से आपको बढ़ाना बताया कि किस तरह से बढ़ेगा। पहले एक था, फिर तीन हुआ, फिर यहाँ पे चार, एक के बाद दो हुआ, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, इस तरह से एक एक आपका ये पैटर्न बढ़ता चला गया है। इसे आपको तब तक बढ़ाना है जब तक आपका चौड़ाई के अकॉर्डिंग पूरा ना हो जाए। जितना भी चौड़ा आपको tablemat या पूजा आसनी जो भी आप बना रहे हैं, जितना बड़ा चाहिए उतनी उतनी लंबाई, उतने इंचेस तक आपको इसमें बढ़ाते जाना है। उसके बाद जब मैं आपको इसमें यहाँ से घटाना बताऊंगी एक साइड में, तो ये आपको तब तक घटाना है जब तक आपका जहाँ से आपने स्टार्ट किया है इस साइड की लंबाई, जहाँ जिस साइड पे आपने घटाना नहीं शुरू किया है, घटाया इधर है, इस साइड पे कुछ भी नहीं घटाया है मैंने, तो जहाँ से स्टार्ट किया है वहाँ से आप इसकी लंबाई को मेज़र कर लें और जितना भी लंबा आपको चाहिए उतना लंबा आप इसे एक साइड से घटाते हुए बनाते चले जाएं। जब आपकी लंबाई पूरी हो जाए तो अब फिर से इसमें इसे रेक्टेंगुलर शेप देने के लिए दोनों तरफ से मैं अब घटाऊंगी इसमें। तो अब यहाँ पे देखिएगा क्या करना है, मेरी लंबाई इसमें पूरी हो चुकी है ऑलमोस्ट, तो अब इसमें मैं यहाँ पे घटाना स्टार्ट करूँगी। घटाना सेम वैसे ही है जैसे एक साइड घटाया था, अब दोनों साइड पे वैसे ही घटाना है। तीन चेन बना ली, तीन चेन बना के वर्क को टर्न करेंगे। पहले यहाँ पे चार बनाते थे पर यहाँ पे नहीं बना के जो फर्स्ट नंबर ब्लॉक है यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो और तीन। नेक्स्ट वन में भी एक दो तीन, सेम तीन तीन डबल क्रोशिया बनाते हुए पूरा एंड पे आ जाएंगे। इस जगह पे इस जहाँ पे घटा रहे हैं उससे पहले वाले ब्लॉक तक बना लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पूरे में बनाते हुए मैं वैसे ही एंड पे आ गई हूँ। इस साइड पे, जिस साइड पे हम हर बार एक एक डबल क्रोशिया घटा देते हैं एक पैटर्न को।
यहाँ पे करने के बाद तीन डबल क्रोशा बनाने के बाद इसमें अगेन सेम वैसे ही बनाना है। थर्ड नंबर वाली चेन पे डालेंगे और सिर्फ एक डबल क्रोशा बना लेंगे। तो इधर वाला पैटर्न ऐसा ही बनता जाएगा जैसा बन रहा है और अब इस तरफ भी हमें घटाना स्टार्ट करना है। अभी तक जब आप घटा रहे थे तो आपका ये जो पैटर्न था इसकी लम चौड़ाई में कोई अंतर नहीं आ रहा था। एक साइड अगर घट रहा था तो एक साइड हमारा बढ़ भी रहा था। तो इसकी जिस इसमें मेरे पास अट्ठाईस आई थिंक पैटर्न थे तीन तीन डबल क्रोशा के, तो, तो पूरा जहाँ से भी आप घटाएंगे आप नोटिस करेंगे कि ये जो डबल क्रोशा का बना हुआ है वन टू थ्री फोर, तो आप इसे काउंट करेंगे तो हर तीसरी वाली में सेम इतना ही बन के रेडी होगा। इसमें अगर इतना है तो इसमें भी इतना ही होगा, इसमें भी इतना ही होगा, तो कहीं भी ये घट नहीं रहे होंगे। बट अब अगर आप घटाएंगे तो आपका हर रो में एक पैटर्न घट जाएगा, क्योंकि अब हमारा दोनों तरफ से घट रहा है। फिर से यहाँ पे एक डबल क्रोशा बनाने के बाद एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे। सेम इस जगह पे कोई वर्क नहीं करेंगे। इसके बाद वाली जो ब्लॉक है वहाँ पे तीन डबल क्रोशा बनाना स्टार्ट करेंगे। दो तीन, ओके। सेम ऐसे ही तीन तीन डबल क्रोशा बनाते हुए अगेन एंड पे आ जाएंगे। जो ये एंड वाला ब्लॉक है जहाँ तीन चेन बनाई है वहाँ कोई वर्क नहीं करना है। तो यहाँ पूरा पैटर्न बनाते हुए पूरा ही रो को मैंने बना लिया है, एंड पे हूँ और जहाँ पे तीन चेन बनाई है वहाँ सिर्फ एक डबल क्रोशा ही बनानी है। सेम वैसे ही करना करना है जैसे मैंने अभी तक आपको बताया है एक साइड पे करने के लिए। अब वही पैटर्न आपको दो, दोनों साइड पे करना है। यहाँ पे धागे को चेंज करना है तो वर्क को पूरा ओवर नहीं करेंगे, इसे एक लूप को छोड़ देंगे और यहाँ पे अब मैं दूसरा धागा लाइट पिंक कलर का थ्रेड ऐड करूँगी। एक दो तीन, तीन चेन बना के अगेन वर्क को टर्न करेंगे। इस जगह पे आप कोई वर्क नहीं करेंगे। जहाँ चार डबल क्रोशा बनाते थे अब कुछ नहीं बनाएंगे और सीधे नेक्स्ट वाले में आ जाएंगे और एक दो तीन, अगेन तीन डबल क्रोशा बनाते हुए फिर से इस साइड पे आएंगे, दूसरे साइड पे, और जहाँ पे तीन चेन बन रही है उससे पहले वाली डबल क्रोशा तक बना के रेडी करेंगे। और एंड में आने के बाद अगेन इस साइड भी हमें सिर्फ एक डबल क्रोशा ही लास्ट में बनानी है। तो अब आपको फ्रेंड्स इसमें कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ दोनों साइड पे लास्ट वाला जब होगा स्टार्टिंग में और एंड में दोनों साइड से आपको एक एक डबल क्रोशा घटा देनी है। यहाँ पे मैंने एक डबल मीन्स लास्ट वाले में सिर्फ एक डबल क्रोशा ही बनानी है। जब नया रो स्टार्ट करेंगे तब भी सिर्फ तीन चेन बना के वर्क को टर्न कर लेंगे और इस स्पेस पे कोई वर्क ना करके उसके बाद वाली से तीन डबल क्रोशा बनाना स्टार्ट करेंगे।
तो ये देखिए इधर भी एक एक डबल क्रोशिया लास्ट में बन रही है और अब इस साइड भी एक एक डबल क्रोशिया ही लास्ट में बन रही है। देखिए यहाँ भी सिर्फ मैंने एक डबल क्रोशिया बनाई, उसके बाद भी सिर्फ एक डबल क्रोशिया बनाई, यहाँ भी तीन चेन से स्टार्ट किया और अब फिर से आऊँगी तो सिर्फ एक डबल क्रोशिया ही इधर बनाऊँगी। और अगर आप इसमें काउंटिंग करेंगे तो आपकी हर रो में एक पैटर्न इसमें कम होता जाएगा। ओके, तो ये देखिए ये कुछ इस तरह से बन के रेडी होगा। और अब इसको ऐसे ही करना है, इधर से भी लास्ट वाली और इधर से भी लास्ट वाली दोनों पैटर्न को ख़त्म कर देना है। इधर अगर तीन चेन से स्टार्ट करेंगे तो इधर आते हुए लास्ट वाली में डबल क्रोशिया बनाएंगे और अगर इधर तीन चेन से स्टार्ट करेंगे तो लास्ट में आते हुए इधर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। सेम पैटर्न को हमें तब तक कंटिन्यू करते रहना है जब तक कि लास्ट में आपके पास सिर्फ एक पैटर्न ना बच जाए। जैसे आपने यहाँ से स्टार्ट किया था और आपका पैटर्न बढ़ता गया था, बढ़ता गया था और यहाँ तक मैंने इसमें बढ़ाया था, अब आपका सेम ऐसे ही बनेगा। यहाँ पे आपका वी बन के ही रेडी हो रहा था, तो अब सेम ऐसे ही बनेगा, वी ही बनेगा, बट वो अब उल्टा हो जाएगा और एक एक करके इस तरह से घटेगा और आपका और ऊपर जाके सिर्फ एक डबल क्रोशिया एक ही पैटर्न बचा रह जाएगा। तो मैं इसमें बना लेती हूँ, फिर आपको क्लियर हो जाएगा कि ये किस तरीके से बनेगा। लास्ट में सिर्फ आपको ऐसे ही करना है, ऐसे ही घटाना है, जैसे इस साइड घटा रहे हैं वैसे ही इस साइड भी घटाएंगे और सेम प्रोसेस को कंटिन्यू करते हुए एंड तक आ जाएंगे। इस तरह से घटाते हुए भी मैंने पूरा यहाँ से सेम वैसे ही बना के रेडी कर लिया है। और अब लास्ट में हमें क्या करना है, इस जगह पे जब दो, आ, पैटर्न बन के रेडी हो जाएगा और लास्ट में आ जाएंगे तो तीन चेन बना के बीच में सेम वैसे ही बनाएंगे तीन डबल क्रोशिया, बट लास्ट वाली डबल क्रोशिया को ओवर नहीं करेंगे, पूरा लूप ओवर नहीं करेंगे, क्लस्टर बना के रेडी करेंगे। एक, दो, तीन और सेम ऐसे ही इधर से भी एक डबल क्रोशिया ले लेंगे। और अब ये देखिएगा जितने भी लूप्स हैं आपके पास, इन सारे लूप्स को एक साथ ओवर कर देंगे और यहाँ पे एक चेन बना के धागे को कट कर लेंगे। इस तरह से हमारा ये इधर का भी पैटर्न बन के रेडी है और इधर से भी सेम वैसे ही बन के रेडी है। तो पूरा अब ये बन चुका है। अब इसमें इसका बॉर्डर बनाएंगे। बॉर्डर बनाने के लिए यहाँ पे कॉर्नर पे इस कॉर्नर पे धागे को ऐड करेंगे। किसी भी एक कॉर्नर पे धागे को ऐड कर लीजिए, सीधे के साइड से ही ऐड करेंगे। जिस साइड सीधा है उसी साइड इसे यहाँ पे धागे को ऐड करेंगे। कोई भी कलर का धागा इनमें से जो भी आपको पसंद हो, जिससे आपको बॉर्डर बनाना है, उस कलर का धागा आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे जो कॉर्नर है, कॉर्नर में हमें बना लेना है पहले दो चेन, इसी स्पेस पे बनाएंगे एक हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन सेम इसी स्पेस पे इसी जगह से फिर से डालेंगे और एक हाफ डबल क्रोशिया। तो कॉर्नर पे बना है एक, दो हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और दो हाफ डबल क्रोशिया। कॉर्नर बनाने के बाद एक यहाँ पे जस्ट जहाँ पे हमने दूसरी डबल क्रोशिया बनाई है, इसके ऊपर वाली जो रो है, एक बीच वाला पार्ट दिख रहा है, यहाँ पे बना लेनी है एक हाफ डबल क्रोशिया। ये डबल क्रोशिया है, यहाँ पे बनानी है दो हाफ डबल क्रोशिया, एक और दो, और फिर से एक यहाँ पे देखिएगा हल्का सा जॉइंट है, यहाँ पे एक बना लेंगे। अगेन चेन दिख रही है यहाँ पे, तो चेन या डबल क्रोशिया जो भी बना होगा सबसे पहले इसी में बनाना है। एक और दो और एक बना लेनी है इस जगह पे जहाँ पे दो रो आपस में जॉइंट हुए, जहाँ से दूसरी रो स्टार्ट होती है वहाँ पे हल्का सा स्पेस होता है, वहाँ पे बना लेंगे। तो सेम प्रोसेस को ही रिपीट करना है। आ, चेन है या डबल क्रोशिया उसमें बना लेनी है दो और एक बना लेनी है ज्वाइनिंग पॉइंट में। सेम प्रोसेस को ही रिपीट करते हुए यहाँ पे हमें एंड पे आ जाना है दूसरे कॉर्नर पे। यहाँ मैंने पूरे में सेम वैसे ही हाफ डबल क्रोशिया बना ली है और अब मैं दूसरे कॉर्नर पे हूँ। कॉर्नर पे सेम आपको वैसे ही बनाना है, दो हाफ डबल क्रोशिया, एक और दो, दो चेन सेम इसी स्पेस से एक और दो, दो हाफ डबल क्रोशिया। चारों कॉर्नर में हमें सेम ऐसे ही दो हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और दो हाफ डबल क्रोशिया ही बनानी है। और अब सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे। जो हमारा चेन या डबल क्रोशिया जो भी आपको दिख रही है उसमें बनाएंगे दो डबल हाफ डबल क्रोशिया और एक बना लेंगे यहाँ पे जहाँ पे हल्का सा जॉइंट दिख रहा है। और ये जो भी धागे हैं इन्हें इसी के अंदर करते चलेंगे तो फिर ये दिखाई नहीं पड़ेंगे। एक और दो और एक बना लेना है इसी ज्वाइनिंग पॉइंट पे। ओके, सेम प्रोसेस को ही चारों तरफ रिपीट करना है हमें। कॉर्नर सेम जैसा बनाया है वैसे ही बनाएंगे, पूरे में सेम ऐसे ही बनाते चलेंगे। धागे को अंदर कवर कर लेंगे। जब थर्ड कॉर्नर पे आ जाएंगी तो थर्ड कॉर्नर पे ही सेम प्रोसेस को करेंगे। हाँ, एक, दो हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और हाफ डबल क्रोशिया। उसके बाद फोर्थ कॉर्नर पे भी सेम प्रोसेस को करते हुए जहाँ से स्टार्ट किया है वहीं पे आ जाना है। आ, फिर उसके बाद इसमें दूसरा राउंड बताती हूँ। तरफ मैंने सेम वैसे ही पूरे में बना लिया है। और अब देखिएगा इसमें क्या करना है। वर्क के एंड में जहाँ हमने चेन बनाई थी, दो चेन बनी हुई थी, तो फर्स्ट नंबर वाली, सेकंड नंबर वाली चेन में इसे ऐड कर देंगे और अगेन यहाँ पे दो चेन बना लेंगे और इसके बाद वाली जो हाफ डबल क्रोशिया है इसमें डालेंगे और एक हाफ डबल क्रोशिया इसमें बना लेंगे। तो यहाँ पे दो हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और दो हाफ डबल क्रोशिया बनी हुई थी, तो जो दो हाफ डबल क्रोशिया बनी थी उसके ऊपर मैंने हाफ डबल क्रोशिया ही बना ली है। अब ये दो चेन है, इन चेन में भी दो हाफ डबल क्रोशिया, सॉरी एक हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और अगेन एक हाफ डबल क्रोशिया यहाँ पे बना लेंगे। पहले दो बनाई थी, इस बार यहाँ पे एक हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और एक हाफ डबल क्रोशिया बनाई है। नेक्स्ट वाले जो हाफ डबल क्रोशिया है इसमें हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और उसके बाद वाली जो है इसमें भी हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पे दो हाफ डबल क्रोशिया जो बनी हुई थी उसके ऊपर मैंने एक एक बना ली है और जो दो चेन का स्पेस था उसमें एक हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और एक हाफ डबल क्रोशिया बनाई है। तो अब आपको जितनी भी रोज़ बनानी है इसमें इसी तरह से बॉर्डर में सब में आपको ऐसे ही करना है। कॉर्नर में आपको सेम ऐसे ही करना है। हर बार इधर से आपकी एक हाफ डबल क्रोशिया बढ़ जाएगी, पहले दो थी इस बार तीन हो गई है और अगली बार जब राउंड में आप आएंगे तो इन तीनों के ऊपर एक एक हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे और उसके बाद फिर ये जो चेन स्पेस है इसमें एक हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और एक हाफ डबल क्रोशिया बना के कॉर्नर को बढ़ा लेंगे ताकि कॉर्नर आपका मुड़े ना। ये जो हाफ डबल क्रोशिया बनी है इनमें सब में एक एक हाफ डबल क्रोशिया ही बनानी है। अगेन यहाँ पे कॉर्नर पे आएंगे, जितनी हाफ डबल क्रोशिया है पहले सब में बना लीजिए। जब चेन पे आइएगा तब वहाँ पे आपको एक हाफ डबल क्रोशिया, एक चेन और एक, दो चेन और एक हाफ डबल क्रोशिया बना लेनी है। ओके, कोई यहाँ से जैसे आ रहे हैं तो देखिए यहाँ तक पूरे में हाफ डबल क्रोशिया बना लेनी है। सिर्फ चेन में आपको बनानी है एक हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और एक हाफ डबल क्रोशिया और फिर से इधर से आपको सेम वैसे ही बनाते चलना है। अगर आपको वर्क टाइट लग रहा है, लग रहा है आपका कॉर्नर मोड़ रहा है, तो आप यहाँ पे चेन स्पेस में दो हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और दो हाफ डबल क्रोशिया बना सकते हैं। तो मैं इसमें कुछ राउंड बना के रेडी कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये नीड के अकॉर्डिंग चौड़ा बना लें। मैंने यहाँ पे दो ही रो बनाई है। अगर आप इसमें ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा बना लें और एंड में जो वर्क आपको करना है वो देखिएगा। दो चेन बनाएंगे, जहाँ भी आपने वर्क को ऐड किया है वहीं पे दो चेन बनाएंगे, सेम स्पेस पे वर्क को ऐड करेंगे, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से इसी स्पेस से एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे और सेम स्पेस से एक और, तो टोटल चार हो गई दो चेन को मिला के। और अब इन सारी डबल क्रोशिया को ये वाला जो दो चेन का स्पेस है इसमें बीच में चेन में ऐड कर देना है। सारे कॉर्नर में आपको ऐसे ही करना है।
यहीं से फिर से दो चेन बनाएंगे, जहाँ पे ऐड किया है उसी स्पेस से लेंगे एक डबल क्रोशिया, फिर से वहीं से दो डबल क्रोशिया और तीन डबल क्रोशिया, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया टोटल बनानी है। वर्क को इस तरह से करेंगे और जहां आपको लग रहा है ये ऐड हो रहा है तो मेरा एक दो तीन जो थर्ड नंबर वाली, ये देखिएगा थर्ड नंबर वाली जो डबल, हाफ डबल क्रोशिया है इसमें मैं इसे ऐड कर दूंगी। एक दो, दो चेन बनाएंगे, सेम प्रोसेस को फिर से करेंगे, एक दो और तीन, और अगेन जो थर्ड नंबर वाली हाफ डबल क्रोशिया है इसमें इसे ऐड कर देंगे। तो सेम प्रोसेस को ऐसे ही कंटिन्यू करेंगे और इस पूरे रा-, राउंड को ऐसे ही ओवर कर लेंगे। ये लास्ट राउंड है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया हाफ डबल क्रोशिया वाला राउंड मैंने दो बनाया है, आप चार बना सकते हैं, छः बना सकते हैं या पाँच बना सकते हैं, जितना आपको चौड़ा बनाना है उतना चौड़ा बना लें। सेम प्रोसेस ऐसे ही होगा, कॉर्नर तक ऐसे ही करते जाएंगे। नेक्स्ट कॉर्नर में भी सेम ही प्रोसेस को करेंगे और बीच वाले में ऐड कर देंगे, आ, इस पैटर्न को जो मैंने बताया अभी, और फिर थर्ड वाली साइड में इसे स्टार्ट करेंगे। तो मैं पूरा बना लेती हूँ, इसमें ऐसे ही बना के रेडी करना है और आपका ये पूरा tablemat बन के रेडी हो जाएगा।
इस तरह से पूरे में मैंने सेम वैसे ही साइड का डिज़ाइन बना लिया है और अब ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है और पूरा बन के रेडी है। I hope आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलूंगी आपसे कुछ नए आइडियाज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day.